पिछले छः महीने में ही आपको लगभग one six one sixty eight percent का हाइक दे चुकी है। आज हम चार शेयर्स पे बात करने वाले हैं, उसमें से एक मल्टीबैगर शेयर होगा जो पिछले छः महीने में लगभग ढाई सौ परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न दे चुका है। तो हम सब सबसे पहले शुरुआत करेंगे Sona B L W precision forging से। लगभग फ़िलहाल मौजूदा समय में ये पाँच सौ बाईस पे कामकाज कर रहा है और इसका प्रीवियस क्लोज अगर हम देखते हैं तो ऑलमोस्ट पाँच सौ चौबीस का था। लेकिन इसकी शुरुआत हम क्या देखते हैं, शुरुआत में भी इसने लगभग पाँच सौ तेईस के आसपास ही इसने अपने कामकाज को शुरू किया था। पाँच सौ चौबीस मान के हम चलते हैं। शुरुआत कैसी हुई? शुरुआत हुई थोड़े से चढ़ाई के साथ, लेकिन ये चढ़ाई ज़्यादा देर बरकरार थी नहीं। ये चढ़ाई बिल्कुल समय के साथ थोड़ी ही देर में बिल्कुल गिरावट में बदल गई। लेकिन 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 यहाँ पे इसको हम एक अपर बॉटम का सपोर्ट हमको मिलता हुआ दिखा, इसलिए इसने दोबारा ये जो इसका मीडियन था, कौन सा मीडियन था, पाँच सौ चौबीस का, पाँच सौ चौबीस के मीडियन को इसने दोबारा पकड़ने की पूरी कोशिश की, लेकिन नाकामयाब, हमको इसमें नाकामयाबी मिलता हुआ दिखता है। यहाँ से फिर से ये दोबारा गिरा, लेकिन जब फिर से एक बार चढ़ने की कोशिश की, यहाँ से उसको एक बार कामयाबी मिली और यहाँ से उसने पूरी तरीके से पाँच सौ चौबीस तो नहीं पकड़ पाया, लेकिन पाँच सौ तेईस को उसने कस के पकड़ा हुआ था पूरे दिन भर के लिए। इसी वजह से उसको थोड़ी देर के लिए एक वक्त मिला अपने उस पुराने मीडियन को पकड़ने का जो पाँच सौ चौबीस का था। यहाँ से उसे एक छलांग मिलता है। ये छलांग बहुत सारे कारणों से आता है। ये छलांग ज़्यादा ख़रीदारी की वजह से भी आता है, ये छलांग कंपनी में तेज़ी की वजह से आता है, बहुत सारे कारण हैं। लेकिन इस छलांग के पीछे कोई ख़ास ठोस सबूत ना होने के कारण ये वापस नीचे आ गिरा और वापस फिर से यहाँ पे जाता हुआ हमको दिख रहा है। मतलब इसने फिर से पाँच सौ चौबीस का जो मीडियन है उसको दोबारा से पकड़ लिया, लेकिन आखिरकार इसमें एक लास्ट में गिरावट हमको नज़र आई। तो इसका भविष्य क्या है? इसका अगर इसमें अगर आप निवेश करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म के लिए तो फ़िलहाल शॉर्ट टर्म के लिए सही रहेगा ये पाँच सौ सत्तर का टारगेट इसका। अगर आप इसमें ख़रीदारी करना चाहती है एक दिन और रुक जाइए, ये थोड़ा और नीचे आने वाला है, फिर आपको एक अच्छा कीमत मिलेगा। और लंबे समय के लिए अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो इसमें आप सेवन ट्वेंटी का एक टारगेट इसमें रख सकते हैं अगले छः महीने के लिए। अगर आपको ज़्यादा देर रखना है तो आप उसमें ज़्यादा के समय के भी रख सकते हैं। अगले छः महीने तक ये सेवन ट्वेंटी तक पहुंचने के इसके आसार ज़रूर है। आज का हमारा अगला शेयर है K P I Green Energy Limited. मौजूदा समय में ये फाइव ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी पे कामकाज कर रहा है। दिन भर के हलचल को आप अगर देखते हैं तो लगभग प्रीवियस क्लोज इसका था आठ सौ तिरानवे का। लेकिन शुरू कहाँ से होता है? बढ़ के चढ़ के शुरू हुआ है। क्या कोई फ़ायदा मिला? जी हाँ, फ़ायदा मिला। शुरुआत के चरणों में अगर हम देखते हैं तो इसमें एक गिरावट के साथ हमने इसको मार्केट में तैरता हुआ हम हमको मिला है लगभग। और ये मीडियन बहुत ख़ास नहीं था क्योंकि ये मीडियन सिर्फ आपका आठ सौ पचानवे का था। आठ सौ पचानवे के मीडियन पे इसने शुरुआत में कामकाज करना की शुरुआत की, लेकिन बाद में चल के बारह बजे के आसपास इसमें हमको एक गहरा डिप देखने को मिला, लेकिन यहाँ से एकदम उसने चढ़ाई कर दी। ये चढ़ाई बड़ा शानदार था, ऑलमोस्ट नाइन फोर्टी फाइव तक ये पहुंच गया था इस चढ़ाई के वजह से। ये नाइन फोर्टी फाइव का नंबर इसका हमेशा से एक अच्छा नंबर रहा क्योंकि वहाँ से इसने दोबारा से और नीचे नहीं देखा, नीचे आया लेकिन सस्टेन करता हुआ आगे बढ़ा है। मार्केट को इसने कंसोलिडेट आखिर तक करके रखा था। इस इस दौरान इसमें एक छोटे छोटे हमको यहाँ पे अपर बॉटम का सपोर्ट इसको मिलता हुआ दिखा। यही वो कारण था जहाँ पे आपको अपर बॉटम के दो से ज़्यादा अगर सपोर्ट दिखता है तो वहाँ से शेयर जो है स्टेबल होने लगता है। यही कारण था इसके स्टेबल होने का। बात करते हैं अगले दिन की, तो अगले दिन ये चढ़ाई के साथ अगले दिन शुरू होने वाला है। शॉर्ट टर्म के लिए इसमें आप अगर निवेश करना चाहते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए आपके लिए सबसे उपयुक्त होगा वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो का। वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो का आपके लिए सबसे उपयुक्त होगा। आ, फिर भी इसको पकड़ने के लिए आपको लगभग तीन से चार महीने का शायद वक्त लग सकता है। लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तो लॉन्ग टर्म हमेशा आपको एक चीज़ देख के ही हम कर सकते हैं, जो है आ, आप इसमें लगभग बारह सौ इससे लेके तेरह सौ का एक आप इसमें लॉन्ग टर्म का निवेश कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा आप इसमें ज़्यादा उम्मीद नहीं रख सकते। उसके कारण मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, पिछले पाँच साल में सिर्फ तिहत्तर परसेंट आया है और वक्त के साथ साथ इसमें थोड़ी सी गिरावट और आगे आने वाला है, इसलिए आप ज़्यादा इसमें भरोसा नहीं कर सकते शेयर पर। आज का हमारा अगला शेयर है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। मौजूदा समय में ये फ़िलहाल टू फाइव सिक्स सेवन पे कामकाज कर रहा है। दिन भर के कामकाज के अगर हम विश्लेषण करें तो लगभग टू फाइव थ्री ज़ीरो पे इसकी सबसे पहले हम शुरुआत देख प्रीवियस क्लोज रहा है। और शुरुआत इसका कहाँ से होता है? लगभग उसी के आसपास जहाँ से इसको होना चाहिए, तो प्रीवियस क्लोज और शुरुआत लगभग दोनों एक ही जगह से है। इसका एक स्पष्ट मतलब होता है कि ये उस दिन बहुत अच्छा व्यापार करने वाला, मैक्सिमम समय यही देखा गया है। देखिए, जो कंपनी आप देख सकते हैं, आप खुद भी इसको आ, देखेंगे कि जो कंपनी प्रीवियस क्लोज और दिन की शुरुआत एक रहता है, इक्वल रहता है, उस कंपनी का उस दिन आगे बढ़ना तय रहता है। ये ख़ास कर ये जानकारी उन लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरी है जो लोग इंट्राडे पे काम करते हैं, उसी दिन कमा के उसी दिन उसी दिन खरीदते उसी दिन बेचते हैं। तो खैर, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो शुरुआत में हमको इसमें एक सबसे पहले अच्छी उछाल हमको देखने को मिला टू फाइव सिक्स ज़ीरो पे।
टू फाइव सिक्स ज़ीरो पे आगे बढ़ता हुआ इसमें दो बार हमको डिप देखने का मौका मिला, लेकिन ये डिप बड़ा कमाल का था। आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक अपर बॉटम सपोर्ट था। आप ध्यान से देखिए, ये दोनों भी अपर बॉटम सपोर्ट है। अपर बॉटम सपोर्ट जैसा ही आपके शेयर को लग जाता है तो वहाँ से भी आप ये तय कर सकते हैं कि ये आगे जाएगा कि ये नीचे आएगा। और दो से ज़्यादा, मैं अब दोबारा दोहराता हूँ, दो बार से अगर ज़्यादा आपके अगर अपर बॉटम सपोर्ट लग जाता है किसी शेयर में तो होता ये है कि वो शेयर वहाँ से फिर वो उठना शुरू कर देता है और आगे की ओर बढ़ता है, वहाँ से गिरता बहुत कम है। निन्यानवे परसेंट आप देखेंगे दो बार अपर बॉटम लगने के बाद शेयर सिर्फ आगे बढ़ता है। तो ये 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 छोटी छोटी जानकारियाँ हैं जो एक जो लोग शेयर में अपना पैसा लगाते हैं उनको उनको पता होना चाहिए छोटी छोटी बातें। अब देखेंगे कि आगे इसने क्या कमाल किया है। बारह बजे के बाद करीब सवा बारह के आसपास इसने फिर से एक बार टू फाइव एट ज़ीरो के मीडियन को पकड़ने की कोशिश की। जैसा उसने ये पकड़ लिया है, यहाँ पर उसको फिर से एक बार नरमी का सामना करना पड़ा, फिर से एक ये नीचे आ गया, लेकिन ये नीचे बहुत देर तक रखा नहीं, फिर से ऊपर आने की इसने कोशिश की, लेकिन यहाँ से फिर से एक पर्टिकुलर लेवल पे काम करने लगा। मार्केट में उसने रेजिस्टेंस बनाने की पूरी फिर कोशिश करने लगा है। अब इसका आगे का भविष्य कैसा होने वाला है? कंपनी फ़िलहाल टू फाइव सिक्स सेवन पे काम कर रही है। शॉर्ट टर्म का अगर आप लेते हैं तो लगभग टू सिक्स वन ज़ीरो का आप एक शॉर्ट टर्म इसका लेके चल सकते हैं, जो बहुत जल्दी ये तय करने वाला है। तो ये कितने जल्दी तय हो सकता है? ये हो सकता है बिल, बिल्कुल महीने डेढ़ महीने के अंदर इतना ये क्रॉस कर चला जाएगा। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप सोच रहे हैं तो लॉन्ग टर्म इसमें कितना हो सकता है? देखिए, लॉन्ग टर्म की इसमें दो दो कारण हो सकते हैं लॉन्ग टर्म में कि इसका फ़िलहाल परफॉर्मेंस बहुत अच्छा चल रहा है, तो आपके पास लॉन्ग टर्म के लिए थ्री थ्री ज़ीरो ज़ीरो का एक अच्छा नंबर चल के आ रहा है, जो अगले तीन से चार साल के अंदर आपको ये चीज़ देखने को मिल सकता है। और ये three three zero zero three five zero बनने में भी बिल्कुल समय नहीं लगेगा, तो इसमें आप लंबे समय के लिए बिल्कुल अच्छे तरीके से निवेश कर सकते हैं। अब बारी है हमारी मल्टीबैगर शेयर के बारे में डिस्कस करने की। मौजूदा समय में ये एक नौ सेवन पे कामकाज कर रहा है। पिछले छः महीने के हिसाब से देखेंगे तो कंपनी पिछले छः महीने में ही आपको लगभग one six one sixty eight percent का हाइक दे चुकी है। अब इसके अगर आप पूरे साल भर की अगर आप पाँच साल से ज़्यादा मैक्सिमम में अगर आप देखते हैं तो देखिए कंपनी बहुत ज़्यादा पुरानी सबसे पहली बात नहीं है। कंपनी को देखेंगे तो बिल्कुल कंपनी नई ताज़ा शुरू हुई है। इसी साल इसी साल से कंपनी मार्च महीने के चार तारीख से शुरू होती हमको नज़र आ रही है। सिर्फ छिहत्तर रुपये था, लेकिन समय के साथ इस कंपनी का फंडामेंटल्स बड़ा स्ट्रॉन्ग रहा है, इसलिए ये कंपनी मई महीने के बाद से बिल्कुल चढ़ता हुआ हमें नज़र आया। चौहत्तर से लगभग इसने मई महीने के बाद से बिल्कुल पीछे मुड़ के नहीं देखा। अब ये बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, आप अगर बहुत दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ दिसंबर महीने तक आप वेट करेंगे। दिसंबर महीने तक आप अगर वेट करेंगे तो आप क्या पाएंगे मैं आपको बता देता हूँ। आप इस इस पर्टिकुलर इस शेयर में आप चार सौ क्रॉस करता हुआ दिसंबर तक देख लेंगे तो ये लगभग लगभग आपके सेवन फिफ्टी सॉरी आपको ये लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट आपको ज़्यादा दिख रहा है और कम से कम ये तीन सौ परसेंट आपको कमा के तो दे ही देगा December, by the end of December, ये आप लिख लीजिए। अब अगर इसमें आप ज़्यादा समय के लिए आप रखना चाहेंगे तो ये कितने में जा सकता है? ये अगले साल एक साल के अंदर ये फिफ्टीन हंड्रेड क्रॉस करने का पूरा दबदबा रखता है, पूरा ताकत रखता है। अब आप पर निर्भर करता है, आप अगले तीन महीने में ही आपके पास बहुत ज़्यादा रुपए आ सकते हैं। कितना, एक अंदाज़ा अगर लगाइए, आपने अगर दस हज़ार भी अगर खर्चा करते हैं तो अगले तीन महीने में आपका दस हज़ार पचास हज़ार बनने में बिल्कुल मुश्किलात नहीं आएगी। और अगर आप दो से तीन साल का भी वेट करते हैं तो यही दस हज़ार आप लंबे समय के लिए रखेंगे तो कम से कम चार लाख आपको ये कमा कर देने वाला है। ये बात पक्की है, ये बात श्योर है।